हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्यों हम सब कुछ जानते हुए भी गलत कामों में फंस जाते हैं। और गलत कामों में जब हम फंस जाते हैं, जब हम गलत कर्म कर लेते हैं, उसके बाद में फिर हम बहुत ज़्यादा गिल्ट भी फील करते हैं, उस चीज़ का हमें बहुत ज़्यादा अफसोस भी होता है, और फिर उसके बाद में Anxiety होती है, है ना, और फिर यही क्रम चलता रहता है। तो हम इस चीज़ से बाहर क्यों नहीं निकल पाते, तो ऐसा क्यों होता है, इसी के ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। और इस डायग्राम के ऊपर मैंने एक वीडियो पहले भी बनाया था जिस पे बहुत सारे लोगों ने ये कमेंट किया था। मैंने ये बताया था कि ये जो, ये जो यहाँ जो बैठा है सारथी, ये मन है, और मैंने बोला था कि ये हमारी आत्मा है, बुद्धि है। तो बहुत सारे लोगों ने इस पे कहा कि सर आप गलत बता रहे हैं, ये श्री कृष्ण भगवान है, ठीक है, और ये अर्जुन है। ऐसा नहीं है। आप ये जो डायग्राम है ना, श्री कृष्ण भगवान जो है वो अर्जुन को इस डायग्राम के माध्यम से, मतलब कि वो वो ऐसा बताते हैं कि देखो अर्जुन, ये जो शरीर है, है ना, ये शरीर मतलब ये पूरा रथ है, और मन है शरीर के रथ का सारथी। ये जो मन है ना, हमारा मन इस शरीर रूपी जो रथ है इसका सारथी है। तो ये श्री कृष्ण भगवान नहीं है, ये डायग्राम अलग है, और ये श्री कृष्ण भगवान अर्जुन को समझा रहे हैं इसके माध्यम से। आप समझे मेरी बात को? तो ऐसा है। तो मन है शरीर के रथ का सारथी, मतलब हमारा जो मन है ना वो इस शरीर रूपी रथ का सारथी है। मन रथ को चाहे जिधर ले जाए। जैसे मैं आपको समझाता हूँ कि मैं, मेरे मन में कोई विचार आया कि यार एक काम करता हूँ, देखिए मोबाइल में आ, कुछ देखता हूँ, पर फिर मेरी बुद्धि को पता है कि यार मैं देखूँगा बट ये गलत चीज़ है, नहीं देखनी चाहिए, क्योंकि ये देख क्योंकि ये देखूँगा उसके बाद में मुझे पता नहीं कैसे थॉट आएंगे और मेरा मन मुझे परेशान करेगा। लेकिन फिर भी मन कहता है अरे देख तो सही, एक तो देख, एक देखने में क्या जा रहा है, एक में तो कुछ नहीं बिगड़ रहा। फिर मैं एक देखना शुरू करूँगा, फिर वो एक देखूँगा, फिर मन कहेगा एक और देख, है ना। कई सारी चीज़ें होती है ऐसे, है ना। जैसे मान लो कोई दोस्त है, उसने बोला ले सिगरेट पिएगा, अरे नहीं मैं नहीं पीता। फिर आपका मन, फिर वो कहेगा अरे नहीं मर जाएगा तू तो। फिर आपका मन कहेगा अरे लगा के तो देख क्या दिक्कत आ रही है, है ना। तो मन जो है ना वो मन है शरीर के रथ का सारथी, मन को चाहे जिधर ले जाए। इंद्रियां हैं इस रथ के घोड़े। अब इंद्रियां, पांचों इंद्रियां होती है हमारी, है ना। तो जैसे कभी मन करता है कि इसे छू लूं, मन करता है इसको खा लूं, चख लूं, तो ये सब इंद्रियां होती है, है ना। तो इंद्रियां हैं इस रथ के घोड़े, घोड़ों को विषयों की ओर भगाए। तो हमारा जो मन होता है ना, ये विषय की ओर भगाता है, ऐसा कर लो, वैसा कर लो, वैसा कर लो। फिर आगे क्या आता है कि वापस से बोलना पड़ेगा मुझे कि मन है शरीर के रथ का सारथी, रथ को चाहे जिधर ले जाए, इंद्रियां हैं इस रथ के घोड़े, घोड़ों को विषयों की ओर भगाए। आत्मा और शरीर के मध्य में, अब हमारी जो बुद्धि है, जो हमारी आत्मा और शरीर के मध्य में ये मन अपने खेल रचा है। मतलब हम हमको पता है, हमारी बुद्धि को पता है कि यार ये जो मैं कर रहा हूँ ये गलत है, लेकिन फिर भी मन कहता है अरे कुछ नहीं होता है, तेरा दोस्त है उसके दो गर्लफ्रेंड है, फिर वो भी तो मज़े ले ही रहा है ना, उसके क्या हुआ, हाँ यार बात तो सही है। तो मन जो है ना, ये आपको विषय की ओर ले जाता है। हमको पता है कि यार गलत है। आज जैसे किसी व्यक्ति की शादी हो गई, अब शादी के बाद भी वो कहीं और किसी से कांटेक्ट में है, किसी से बात कर रहा है, कहीं ना कहीं उसे पता है कि यार ये मैं गलत कर रहा हूँ, मेरी वाइफ के साथ गलत कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी उसका मन कहता है, उसके मन एग्जाम्पल लेके आएगा, अरे कुछ नहीं होता है, और भी तो लोग हैं, मेरे और भी दोस्त हैं, मेरा एक दोस्त है उसके तो तीन से चक्कर चल रहा है, फिर उससे क्या फ़र्क पड़ गया, वो कोई कुछ नहीं होता है, ऐसा आपका मन कहेगा। और आप जानते हुए भी उस तरफ जाओगे, और फिर उस तरफ जाने से क्या होगा, आप हमेशा देख लेना, आज तक भी आपने देखा होगा कि कोई चीज़ जो आपका आपकी बुद्धि मना करती है किसी चीज़ के लिए कि यार ये चीज़ गलत है, लेकिन फिर भी आप कर लेते हैं। किसी कई प्रकार की चीज़ें होती है, आपको पता है, मुझसे ज़्यादा आप जानते हैं, लेकिन फिर भी आप कर लेते हैं। करने के बाद क्या होता है, करने के बाद में फिर आप दुखी होते हो, फिर आपको Anxiety होती है, आप परेशान होते हो, लेकिन फिर आप कोशिश करते हो कि अब मैं नहीं करूँगा, फिर बाद में जैसे आप ठीक होते हो फिर से वही दोहराते हो। तो इसलिए आप जब अच्छी चीज़ें सुनेंगे, जब आप अपने सबकॉन्शियस को रिप्रोग्राम करेंगे धीरे धीरे कि मुझे ये चीज़ नहीं करना है क्योंकि इस फाइनली मुझे दुख ही होता है आखिरी में, तो धीरे धीरे इसकी प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। जैसे आप थोड़ा थोड़ा सत्संग सुनते हैं रोज़, कुछ भजन वजन करते हैं या कुछ भी कुछ अच्छा देखते हैं, तो धीरे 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 आपका मन जो है वो आपके कंट्रोल में आ जाता है। फिर धीरे धीरे, क्योंकि देखो हर चीज़ की प्रैक्टिस करनी पड़ती है, एक दिन में नहीं होता है, क्योंकि अभी आपका मन इतना हावी है आपके ऊपर कि वो ऐसे ऐसे उदाहरण ला के देगा कि अरे कुछ नहीं होता है, अरे भगवान अगर ऐसा होता तो ये शरीर ही क्यों बनाते, है ना, ये लाइफ तो एंजॉय करने के लिए है। ऐसे कई प्रकार के, जैसे क्लब में जा रहे हैं आजकल के बच्चे, वहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं, ऐसे या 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 ऐसे कर रहे हैं, वो वहाँ दुख भुला रहे हैं, ठीक है। उनके इतनी अंदर जो है, क्योंकि कम उम्र है, बहुत सारी चीज़ें कर लेते हैं, ध्यान रहता नहीं है, तो वो गम को भुलाने के लिए वहाँ पे इंजॉय करना पड़ रहा है उनको। वरना इंजॉय तो अंदर से होता है, आत्मा, मतलब आप कहीं अकेले भी बैठे हैं ना, वहाँ भी आनंद होता है। पर पर हो क्या रहा है आजकल, आप देखो पार्टीज़ में जा रहे हैं, वहाँ पे ऐसे वैसे कपड़े पहनना, फिर डांस करना, शराब पीना, और उनको लग रहा है कि हम लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। वो एंजॉय नहीं है, वो और दलदल में घुसते जा रहे हैं। और जिस गम को भुलाने के लिए वो ये चीज़ें कर रहे हैं, है ना, उससे उन्हें फिर वहाँ से जाके अगले दिन दिन भर उठेंगे नहीं, आलस आलसी हो जाएंगे, ऐसे रोज़ चलता रहेगा, फिर और नया और गम पैदा होगा, उसको और भुलाने के लिए फिर और करना पड़ेगा, और ऐसे करके आदमी फंसता जाता है। तो इसलिए आपको अपनी बुद्धि से काम लेना चाहिए, आपको पता है कि क्या सही है क्या गलत है, उस हिसाब से आपको काम करना चाहिए। कई बार एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, कल एक विषय में मेरी बात हुई थी कि आपने देखा होगा।
कि किसी व्यक्ति से आप प्रेम में पड़े तो शुरुआती दौर में बहुत बातें होती है, है ना, बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा लगता है कि वाह यार ये व्यक्ति मुझे कितना प्यार करता है। लेकिन जैसे ही वो व्यक्ति आपको जानेगा, आपसे बातचीत बढ़ेगी, धीरे धीरे आपके बारे में सब जान लेगा, आपकी अदाएं देख लेगा, आपकी मुस्कुराहट, आपकी बोली, हंसी, सबकी तारीफ़ कर देगा, सब खत्म हो जाएगा। उसके बाद में फिर बातें थोड़ी कम होगी, तो कहीं ना कहीं आपको लगेगा कि अरे यार ये पहले ऐसा था, अब ऐसा हो गया। वैसा नहीं है। उपयोगिता का नियम आपने सुना होगा, इकोनॉमिक्स में एक उपयोगिता का नियम होता है कि जब हम जैसे पहला गुलाब जामुन खाते हैं, ठीक है, तो उसकी उपयोगिता ज़्यादा होती है। फिर उसके बाद में जब हम दूसरा खाते हैं तो दूसरे की उपयोगिता पहले से थोड़ी कम हो जाती है, तीसरे की और कम, और चौथे में यार बस अब मन भर गया। तो वैसे ही जब किसी व्यक्ति से आप पहली बार मिलते हैं, फर्स्ट टाइम, तो आपको उसकी हर एक चीज़ अच्छी लगती है, उसका मुस्कुराना, उसका देखना, उसका चलना, उसका बात करना। लेकिन धीरे धीरे रोज़ वही देख रहे हैं आप, है ना, रोज़ मुस्कुरा रहा है रोज़, तो धीरे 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 उपयोगिता उस चीज़ की कम हो जाती है। फिर आपको लगता है कि यार कहीं मेरे साथ धोखा हो रहा है, या ये व्यक्ति ने बेवफाई कर ली, या ये व्यक्ति बदल गया। देखो, आपको ये चीज़ पहले से अपने दिमाग में बिठा के रखनी पड़ेगी कि समय के अनुसार चीज़ें बदलती है। पहले जैसे मैं, मेरी जब सगाई हुई थी तो मैं और मेरी वाइफ तीन तीन घंटे तक बातें करते थे फ़ोन पे, ठीक है। आज तीन सेकंड बात होती है। हाँ हाँ क्या हुआ बोल, कि बाज़ार बिस्किट का पैकेट लाना, हाँ ले आऊँगा, ठीक है, और कुछ कुछ नहीं बस। और पहले पहले आराम से फ़ोन लगा के, हाँ क्या कर रही, खाना खा रही, क्या बनाया खाने में, भिंडी की सब्जी, अच्छा मेरे भी भेज दे थोड़ी सी, कहीं से भेज दे, बस से भेज दे, एरोप्लेन भेजूँ क्या, हाँ एरोप्लेन भी है मेरे पास, कहाँ उतरेगा, तेरी छत पे नहीं उतरेगा क्या, जगह नहीं है क्या वहाँ पे, हाँ तो वहाँ छत पे उतर जाएगा ना, बस उसमें जो पायलट है उसको दे देना, वो लेके मेरे पास आ जाएगा। अब ये बातें होती थी पहले तीन तीन घंटे तक, क्या बात, बात में क्या बात करेगा आदमी, यही बात, कुछ ना कुछ तो टाइम पास तो करना ही पड़ेगा ना। अब नहीं होती वैसी बातें, क्योंकि अब दोनों ने एक दूसरों को जान लिया <laughs> पता है कि ये आदमी क्या है, कितने दिन में नहाता है, क्या करता है, इसकी कैसी आदतें हैं, सब जान ली, तो अब बचा नहीं कुछ। तो ऐसा होता है लाइफ में। तो इसलिए लाइफ को समझ के बैलेंस करके चलना पड़ता है। कई बार एक्सपेक्टेशन हमको बहुत दुख देते हैं। एक्सपेक्टेशन होते हैं ना, उम्मीद, किसी व्यक्ति से ज़्यादा ही उम्मीद लगा लेते हैं हम, फिर वैसा कुछ मिलता नहीं है, क्योंकि समय के अनुसार चीज़ें बदलती है। इसीलिए आप जब प्यार में होते हैं ना, तो शुरुआती दौर में आपको आ, सब कुछ मिलता है। जैसे वो आ, रहता है ना शुरुआती दौर में कि पंछी सुर में गाते हैं, भंवरे गुनगुनाते हैं, घुंघरू बजाती है हवा। हमको ऐसा लगता है कि ऐसे घुंघरू हवा जो है वो ज़िंदगी भर बजाएगी, ज़िंदगी भर नहीं बजाएगी, समय के अनुसार चीज़ें बदलेगी, उसको आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा और ये चीज़ पहले से दिमाग में रखनी पड़ेगी। आप समझे मेरी बात? जैसे आपकी आज एक घंटे बात हो रही है, ठीक है, कल दो घंटे होगी, परसों तीन घंटे होगी, फिर उसके बाद माइनस में भी आएगा वो, फिर धीरे धीरे ढाई घंटे, दो घंटे, एक घंटा, फिर आदमी फ़ोन उठाना बंद कर देगा। तो आपको ये चीज़ पहले से दिमाग में रखनी पड़ेगी कि ऐसा होता है, तो आपको दुख नहीं होगा। तो ऐसी कई सारी बातें हैं। तो इसलिए लाइफ को समझ के चलो, बैलेंस करके चलो, तो आपको दुख नहीं होगा। दुख कहाँ से होता है? दुख आपके अंदर से पैदा होता है। दुख बाहर थोड़ी दुख है क्या? दुख सोच के हम पैदा कर लेते हैं। कई बार शक की वजह से दुख पैदा होता है, जबकि ऐसा वास्तविकता में कुछ होता नहीं है। तो इसलिए जब आपको पता है कि कोई चीज़ गलत है तो अपने मन के ऊपर काबू करो, उसको समझाओ कि यार ये चीज़ गलत है, अगर ये मैं करूँगा तो मुझे बाद में परेशानी होगी, इसलिए मैं अभी नहीं कर रहा हूँ। और मन आपको कई उदाहरण देगा, अरे कुछ नहीं होता है, अरे ये नहीं होता है, उसको समझाओ, समझाना पड़ेगा। इसीलिए कई बार हम जानते हुए भी गलत चीज़ें कर लेते हैं और आपको पता है कि बाद में पछताना तो पड़ता है, आपने महसूस किया होगा इस बात को। इसलिए अच्छे मार्ग पे चलें, अच्छी चीज़ों को सुनें, है ना, अच्छी चीज़ों को अपने जीवन में अपनाएं। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप अगर एक वीडियो रोज़ देखोगे तो आपके जीवन में मैं गारंटी लेता हूँ 21 दिन में पूरा चेंज हो जाएंगे आप। और फिर उसके बाद में वीडियो ज़रूर देखते रहना कंटिन्यू। उसका कारण बताता हूँ, क्योंकि मोटिवेशन एक ऐसी चीज़ है जो अभी मैं सात दिन घूमने गया था, तो मैं क्या करता हूँ, मैं सुबह उठ के सत्संग लगाता हूँ, आधा घंटा, आधा घंटा प्रवचन सुनता हूँ मैं, है ना, प्रेमानंद जी महाराज है ना उनके, वो आप भी सुना करिए। तो मैं उनके प्रवचन सुनता हूँ बैठा बैठा। अब मैं सात दिन घूमने चला गया, तो घूमने चल, चला गया तो वहाँ एंजॉय कर रहे हैं, इधर घूम रहे हैं उधर घूम रहे हैं, तो प्रवचन सुन नहीं पाए। तो आके ऐसा लगा यार खाली खाली, मैंने कहा यार कैसा लग रहा है। फिर पता चला कि अपन ने सात दिन तक मोटिवेशन नहीं लिया, सबको लेना पड़ता है, मुझे भी लेना पड़ता है। फिर मैंने प्रवचन लगा के बैठा, फिर मैंने सुना, तो वो चीज़ रूटीन में रहती है, नहीं तो चौबीस घंटे बाद फिर बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है। तो इसीलिए बैटरी को चार्ज करने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें, ठीक है। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं at the rate Shyam Mujavadiya, ठीक है। law of attraction की क्लास ज्वाइन करने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करें। Okay everyone, thank you. Video कैसा लगा कमेंट करके बताएं, और आपका जीवन निश्चित रूप से चेंज होगा, ये मैं लिख के दे सकता हूँ आपको, ठीक है। Thank you, thank you so much.